नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पर। आज हम बात कर रहे हैं एक्ने के बारे में। एक्ने क्यों होते हैं और होने के बाद में जो दाग धब्बे रह जाते हैं या एक्ने जब हो गए हैं तो उनसे निवारण कैसे हो, आज हम उस बारे में बात करते हैं। क्यों होते हैं, इसके अलग अलग कारण हैं, जिसमें मुख्य कारण है आपके हार्मोन इम्बैलेंस हो सकते हैं, आप स्ट्रेस में हो सकते हो, या आपको कॉन्स्टिपेशन हो, या आपकी बॉडी का जो सोने उठने खाने पीने का जो रूटीन है वो प्रॉपर नहीं हो, आपके खाने में फाइबर्स कम हो, इसके अलग अलग कारण हो सकते हैं। आप अपना रेगुलर ब्लड चेकअप करवाएं जिससे आपको पता रहे कि आपकी बॉडी में विटामिन्स वगैरह किसी चीज़ की कमी तो नहीं है, कोई वो कारण तो नहीं है एक्ने होने का। अब आप इसके निवारण के लिए क्या करें, आज हम बात कर रहे हैं टी ट्री के प्रोडक्ट्स की। टी ट्री के प्रोडक्ट्स एक्ने वाली स्किन पे बहुत ही बेहतर और कारगर साबित हुए हैं। कई बार आप लोगों ने बोला कि हमें हार्श प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना है, तो टी ट्री एक बेहतर उपाय है। ये हर्बल का प्रोडक्ट है, इसमें कोई हार्श you know chemical इस्तेमाल नहीं हुआ है और टी ट्री एक एंटीसेप्टिक की तरह भी काम करता है। अब इसे कैसे इस्तेमाल करें, इसके लिए आपको खाली टी ट्री ऑयल से काम नहीं चलेगा। आपके इसके लिए आपको टी ट्री का face wash, face scrub, moisturising cream, serum, night cream, mask इत्यादि, या तो आप इसका पूरा कॉम्बो सेट ले लें या आप इसे अलग-अलग कंपनी के प्रोडक्ट्स को भी लेके इसका एक कॉम्बो सेट बना सकते हैं। सुबह आप टी ट्री फेस वॉश से फेस को वॉश करें, उसके बाद डेली मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगाएं। उस डेली मॉइस्चराइजिंग क्रीम में आप कुछ ड्रॉप्स टी ट्री ऑयल की ऐड भी कर सकती हैं ऊपर से। रात के समय फिर से फेस वॉश करें और टी ट्री ऑयल और जो नाइट क्रीम है उसको मिक्स करके लगाएं, ओवरनाइट लगा रहने दें। हफ्ते में दो बार आप स्क्रब का इस्तेमाल करें। हफ्ते में हफ्ते में दो बार आप मास्क का इस्तेमाल करें। आप मड मास्क या एसेंशियल मास्क जो आपको पसंद है उसका इस्तेमाल करें। कुछ लोगों को मड मास्क पसंद नहीं है तो आप उसके बदले एसेंशियल मास्क भी इस्तेमाल में ले सकते हैं। इसी तरह ओवरनाइट क्रीम मास्क भी आपको मार्केट में मिलेगा, मैं यहाँ पर भी फ़ोटो डाल रही हूँ, आप उसको भी ओवरनाइट लगा कर रख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।